अभी हमारे next point है wrist point है यानिए कलाई का point है कलाई미 में दर्द हो कलाईδα में आपका movement नहीं हो रही हो जाम हो गई हो थो उन condition में हम इसका इस्तमाल कर सकते हैं अगर हमारे reports में Carple-Turnal syndrome या आपका trigger figure कर यानि कि जब उंगलियां नहीं खुलती है यहां नाश खिच जाती है तो भी देश एक राइटिंग क्रैम्स में भी इसका इस्तमाल कर सकते हैं फिजिकल ट्रिट्मेंट है बहुत एफेक्टिव हैं लेकिन साथधानी से देना है जब यह कलाई की मुमेंट आपकी नहीं हो परलाइस में भी दे सकते हैं तो उसमें क्या करना है आपने हाथ को इस तरीके से पकरना है पकरते समय ध्यान करें कि यह आपका मुमेंट आपकी दोनों अंगुठे इस तरीके से रखने हैं उससे पहले आप इसको चाहें तो इसको फ्री कर सकते हैं फ्री करने के लिए आप आप अपनी उंगलियों से हाथ को पूरा पकर लीजे, 4-5 बार clockwise करिए, इस तरीके से, 4-5 बार anti-clockwise करिए, इस तरीके से, clockwise और anti-clockwise करने का थोड़ा लूज किया हमने, उपड़ नीचे किया, दाएं बाएं किया, तो ये कलाई लूज हो गई, अब आप इसमें wrist point देंगे, उसम में अब वाएं और 5-5 बार anti-clockwise करिए, उपन नीचे करिए, और उपन नीचे करिए, पांच भी, 5-7 बाट करना है, 5-6 बार कर तो हलक यसा जर्ख देना है यह नो तो पाँ वार शे वार देने के बाद यह हलक असा जर्ख देना है जर्ख देते से में patient को बता नहीं है कि जर्ख देना नहीं तो वो tight कर लेंगे और इसे आपको दिक्कत हो सकती है उनको तो आप हलका सा उन्हें उपर नीचे अप डाउन अप डाउन करिए और उसके बाद हलका सा जर्ट देंगे तो यहां से आपका जो भी ब्लॉकेज है वो खुल जाएगा और इसका फिर आप इनको रिलैक्स कर सकते हैं यह हमारा रिस्ट पॉइंट है कलाई से रिलेटेड कोई भी दिक्कत है किसी प्रकार की ब्लॉकेज है कोई भी इसको आप दूर कर सकते हैं यह बहुत एफ्यक्टिव है हर उंगली को भी मुमेंट आब बात में करा सकते हैं इस तरीके से तो यह आपके यहां पर और लास्स में आप यह धियान करें यहां पर अंगूटे को रखकर आप इस point को press करिए, यह बिल्कुल कलाई के बीचो बीच, यहाँ पर आपकी नर्व है, यहाँ से ही आपके सारे उंगलियों को control होता है, तो यहाँ से आप हलका सा इसे twist कर सकते हैं, इप पॉइंट की तरह दे सकते हैं, यहाँ से भी आपका junction है, यह हमारा कलाई का junction है, तो यहाँ पर भी हमारा इप पॉइंट बन सकता है, और यहाँ से हम पूरी कलाई को control करते हैं, कि वह आप यहाँ दवा दिजे, तो आप देखेंगे कि आपकी कलाई की moment भी रुक जाएग तो कलाई से related points में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, रिष्ट point इसका नाम दिया गया है